अगर यह फोर्ज उस दिन इन्जाम करते हैं, जिस दिन जरूर थी, जिस दिन धार्विक यात्रा निकाली जा रहे थी, तो यह स्टेज ही नहीं आती, तो यह जो है हमारे लोगतांत्रिक जो अधिकार हैं, जो विदायकों के, जो हमारे सांसद, सांसदों के, तो यह अब सीनि इसलोग का जो डेलिगेशन आयाई आपारटी की तरफ से यह हमारे लोगतांतरिक अधिकारों का हनन है नुँ में हिंसा के आट दिन बाद शांती और भाईचारे का संदेश लेकर जा रहे हर्याना कॉंग्रिस नेताओं के प्रतिनी धिमंडल को फुलिस ने रास्ते में ही रोक लिया जिसको लेकर नारास कॉंग्रिस के तमाम नेता पूरा राशन पानी लेकर हर्यान सरकार पचड़ गए दरसल हिंसा के बाद पीड़तों से मिलने और हिंसा प्रभावित इलाकों में माहौल का जायजा लेने के लिए कॉंग्रिस ने बीते दिन ही स्थान ये पुलिस प्रशासन को सूचना दे दी थी जिसके तहट आज कॉंग्रिस प्रदेशा ध्यक्ष उधैभान और दीपेंदर खुटा की अगवाई में नौ सदस्तिये प्रतिनिधी मंडल नू दोरे के लिए निकले थे लेकिन गाउं पाइक का डंडा में पुलिस स्पोर्स ने धारा 144 और माहौल खराब होने की दुहाई देते हुए कॉंग्रिस नेताओं को रोक लिया हाला कि इस मौके पर कॉंग्रिस नेताओं ने आगे जाने के लिए पूरी कोशिश की लेकिन जब पुलिस ने इजाज़त नहीं दी तो मीडिया के कैमरे पर कॉंग्रिस नेताओं ने सरकार पर जम कर भड़ास निकाली यह हमारे नौ लोगों का डेलिगेशन था और इसके लिए हमने विदिवत सूचना दी थी परशासन को डी सी को, एस पी को, एडिशनल, डी जी पी, लॉइन अडर को यहाँ पर सभी को सूचना दी थी लेकिन यहाँ पर जो माहल बना रखा है, कि जो इन्होंने हम सब को यहाँ पर रोक लिया, वहाँ से आगे जाने नहीं दे रहे तो यह हमारे लिए बड़ी भी अफसोस की बात है कि हम नौ आदमी का डेलिगेशन भी अगर यह फोर्स उस दिन इन्जाम करते हैं, जिस दिन यह जरूर थी, जिस दिन धार्मे की आत्रा निकाली जा रहे थी तो यह स्टेज ही नहीं आती, हमारे नौ आदमीं के लिए इतनी बड़ी यहाँ पर भारी पलिस को तैनात किया गया है तो यह जो है, हमारे लोगतांत्रिक जो अधिकार हैं, जो बदायकों के, जो हमारे सांसद, सांसदों के, तो यह पर सीनियर लोग का जो डेलिगरिशन आया पार्टी की तरफ से, यह हमारे लोगतांत्रिक अधिकारों का हनन है ये सरकार की नाकाम्यावी है इसका हर तरह से इसका फेलियर हुआ है इंटेलिजेंस फेलियर हुआ CID से सारी रिपोर्टे थी जो CID इंस्पेक्टर था विश्वजीत उसका वीडियो भी वारल हुआ लेकिन इनोंने कोई व्यवस्ता नहीं की दूसरा ग्रह मंतरी के भी अलग अजब गजब के जो उनके बयान आते रहे कभी किसी को क्रींचिट दे रहे कभी किसी को दोसी करार दे रहे फिर करें कि साड़े तीन बज़े तक मुझे तो पता ही नहीं था और मुख्य मंतरी कह रहे हैं कि हम किसी को सरक्षा दे नहीं सकते हर आदमी को हर वेक्ती को तो यह विफल सरकार है यह पूरी तरह से यह सरकार का यह फेलियर है और इसको हम जाना चाहरे थे लोगों को पीड़तों के हमने तो शांती और सदभाव का संदेश लेकर के जा रह नू में जाने से पुलिस ने रोका तो उध्यभान से लेकर कैप्टन अजयादव और दिपेंदर सिंग खुड़ा का गुस्सा फूट पड़ा उन्होंने कहा कि यही पुलिस पोर्स अगर 31 जुलाई को सरकार ने तेनाथ करती होती तो आज ना तो नू जलता और ना ही अन्य जिलों में हिंसा और दंगे की आग भड़कती पीडित से इस पूरे प्रकड में सरकार की फलता की वज़े से आज जो सारे पीडित हैं हर धर्म हर्म समिधाय हर जाती के हर वर्क की पीड़ा जानना चाते थे उनके जखमों पे मलन लगाने के लिए आज ऐसी सोच के साथ केवल नौ व्यक्ती और हम समविधाने पदोपे हैं ये केवल राजनेतिक डेलिगेशन ही ना मानिए दान जिंग जी भूशन बत्रा जी कैप्टन सिजाब के सपूत्र ये सब विधान सभा में मैं संसत से आया हूँ एक संसत के रूप में मैं जिम्मेदारी अपनी समझता हूँ अगर धारा 144 है तो हम 9 में से भी 4 आदमी जाने के लिए तयार हैं अगर लेकिन यह सरकार यहां पर इतना बल लगाकर क्या चुपाना चाहती है सरकार को मूद चुपाने के जगा नहीं सरकार अपनी कितनी गलती चुपाए कितना ध्यान डैवर्ट करने का प्रयास करे सफल नहीं होगा हर्याना के लोग जान चुके हैं पूर्ट विफल सरकार है हमें यह कहा गया जब हमने आज पूछा डीजीपी ममता सिंग जी से बात करी उन्होंने हमें यह कहा कि तीन दिन के बाद उन्हें का कि दो तीन दिन का समय दे दिजिए वेस्वाम लेके जाएंगी सारी जगा उनको क हम लगाने वापि दुबारा जरूर आएंगे कॉंग्रेस पार्टी का है जो हमारे अध्यक्ष है दुपेंदर जी और तमाम सीने नित्या में परताब जी आज हम लोग नूव के अंदर जो हमारे विपारी भाई हैं जो हमारे दुकांदार लोग हैं जिनको नुक्सान है यह हमारे लोगतंतर की हत्या है और यह जो है एस सवधाने की है क्योंकि MP है MLA है हमारे द्रक्ष हैं और मैं समझता हूं कि जिसका भी नुक्सान हुआ है चैया आप जो भी आप सवाल पूछ रहे हैं चैया किसी तरीके से हो चैया हो सरकार की दोवरा हुआ हो या किसी वक्ती दोवरा हुआ हो उन सब को हम देखना जाए चाते थे और तमाम समझताय के लोगों से मिलना चाते थे कोई एक समझताय के रचा भाजपा के लोगों ने मैं अरोब लगाता हूं बाजपा के उपर और मुख्यमंतरी कहते हैं कि हर व्यक्ति की रक्षा करना मेरा काम नहीं है किस बात का पैसा जो है पुलिस फोर्स ले रही है हमें रोकने के लिए ले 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 रखी है यह हमारे लोग तंत्र तंत्रिक जो हमारे अधिकार हैं उसका हनन है मैं इसकी कड़ी निंदा करता हूं और साथ साथ होम मिनिस्TER का बी और चीफ मिनिस्टर कहा कौन अस्तिफा मंगते हैं कि आखिर कर जो चैह नहीं हमारे होम गाड के उसकी तैयं के लिए हम चाहते हैं सेटरिंग जज जो है हाई कोट का वो बैठे इसके और इसकी तैयकर कर दिया गया है जिले में कर्फियों के साथ समवेधनशीन इलाकों में भारी पुलिस बल तैनात कर दिया गया है और साथी पुलिस प्रशासन के अधिकारी लगातार ग्र के बीच जाना चाहता था उद्यभान ने बताया कि हमारे नेता नुह, शहर, नलहड, मंदर और बाजारों का दौरा करने के लिए आए थे ताकि लोगों से मिलकर शांती और भायचारे का संदेश दिया जा सके लेकिन सरकार के इशारे पर पुलिस ने उन्हें नुह में जा अब आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद